हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, हम कह सकते हैं ये आज के इस साल का, यस इस साल मतलब 2023 की अगर हम लोग बात करें तो बिल्कुल ये आखिरी वीडियो है, ठीक है। इसके बाद का जो वीडियो यहाँ पे बनेगा वो नेक्स्ट अगला ईयर मतलब 2024 में हम लोग यहाँ पे बनाएंगे, ठीक है। सो आप सभी लोगों को NEW YEAR की शुभकामनाएं यहाँ पे, ठीक है। कुछ ही टाइम के बाद अभी NEW YEAR यहाँ पे लग ही जाएगा। सो बेसिकली अगर हम लोग बात करें, हमारा जो share market से रिलेटेड जो स्टडी है उसको तो हम लोग वैसे ही जारी रखेंगे। मतलब क्या है, तो अभी ये छुट्टियों के बाद अभी आपको पता ही है मार्केट स्टार्ट होते हुए देखने को मिलेगा। तो कौन से ऐसे SHARES रहेंगे जो कि हम लोग को रडार के ऊपर रखने चाहिए, ठीक है, जो कि खबरों में हम लोग को देखने को मिले थे, तो उनकी लिस्ट में अभी आप लोगों के सामने यहाँ पे रखने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं कि यहाँ पे अगर देखा गया तो सबसे ज़्यादा जो फोकस रहेगा वो सबसे पहले तो kpi green energy के ऊपर रहेगा, ठीक है। वैसे तो देखा गया सैटरडे के दिन मतलब कल के दिन, यस्टरडे कंपनी ने बोनस का अनाउंसमेंट कर दिया। हाँ भाई, दो अगर आपके पास SHARES है तो उसके बदले आपको एक एक्स्ट्रा शेयर यहाँ पे मिल जाएगा। एंड देखा गया तो स्टॉक ऑलरेडी फ्राइडे के दिन में अपर सर्किट यहाँ पे लगा चुका था। तो ये काफ़ी चीज़ें छोटे SHARES में चलती है, पहले तेज़ी आ जाती है, बाद में खबरें यहाँ पे होती है। एंड यूजुअली ये जो रेशो रहता है दोस्तों कि दो के बदले एक शेयर, कभी-कभी मार्केट मतलब इन्वेस्टर को कोई फ़र्क नहीं पड़ता भाई, इन्वेस्टर को तो फ़ायदा ही फ़ायदा है। ट्रेडर कभी-कभी नाराज़ यहाँ पे होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। तो इसी चीज़ के चलते देख लेंगे कि kpi green energy में कल के दिन का मतलब मार्केट का रिएक्शन क्या होता है, ठीक है। अगर आप एक इन्वेस्टर हो आपको इससे रद्दी भर भी फर्क नहीं पड़ना चाहिए, बिकॉज कंपनी के फंडामेंटल्स के चलते हम लोग कंपनी में कंटिन्यू करना है कि नहीं उसके ऊपर निर्भरता हम लोगों की रहती है। पाँच के बदले एक शेयर दे दे या फिर एक के बदले पाँच शेयर दे दे, इससे एज अ फंडामेंटली हम लोगों का कोई भी डिसीजन में चेंज होता नहीं है वो ट्रेडर लोगों के लिए। तो देख लेंगे कि कल के दिन ट्रेडर लोग क्या मतलब इस चीज़ को थम्स अप करते हैं या फिर थम्स डाउन करते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो फ्राइडे के दिन एक स्टॉक ने ज़बरदस्त धूम मचाई थी, वो था Affle India। कंपनी तो कमाल की है, ठीक है, कई समय से एक ही कंसोलिडेशन फेज में चलती हुई देखने को मिल रही है। आप यहाँ पे देख सकते हो एक ही रेंज में चल रहा है स्टॉक, ठीक है। सो अभी हम लोग कह सकते हैं वापस अपने पुराने लेवल को तोड़ने के लिए सक्षम होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो फ्राइडे के दिन काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया था, तो क्या ये परफॉर्मेंस कंटिन्यू वो रख पाएंगे, तो ये देखना इंटरेस्टिंग फैक्टर यहाँ पे रहने वाला है, क्योंकि कंपनी तो खराब है नहीं यहाँ पे, इतना तो हम लोग कह सकते हैं। यहाँ पे भी एक बार कॉर्पोरेट एक्शन बोनस प्लेट यहाँ पे हो चुका है, रिटर्न्स भी काफ़ी कमाल के यहाँ पे बन चुके हैं। तो ज़रूर ये भी स्टॉक हर किसी के रडार के ऊपर यहाँ पे रहने वाला है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों तो Vodafone Idea. Yes, Vodafone Idea में जब भी खबर आ जाती है भाई कि फंड रेजिंग होने वाली है, कोई तो इसमें पैसा डालेगा, इक्विटी इन्फ्यूजन होगा, जैसे खबरें आ जाती है दैट्स इट, स्टॉक में हम लोग को भयंकर तेज़ी देखने को मिल जाती है, ठीक है। अगेन एंड अगेन मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा दोस्तों, इन बेसिक चीज़ों को समझो, ट्रेडिंग एंड इन्वेस्टमेंट ये डिफरेंट पार्ट है। ट्रेडर लोग क्या करते हैं, इन तेज़ी का फ़ायदा उठाकर that's it, tata bye bye बोलकर चले जाते हैं, हो गया उनका काम। इन्वेस्टर के लिए उस स्टॉक में उनको सालों साल बैठना पड़ता है।
ठीक है, तो प्रॉब्लम क्या होती है, ये एक झटके की तेज़ी देखकर हम लोग क्या कर लेते हैं, हमारा डिसीजन बना लेते हैं, अरे चलो हम भी इन्वेस्ट करेंगे। तो ऐसा नहीं करना है, ये मैं बहुत बार बता चुका हूँ, ये चीज़ें आप लोगों को ले डूबेगी कि तेज़ी देख लेते हैं, शेयर का प्राइस देख लेते हैं, ठीक है, इस चीज़ के चलते मन बना लेते हैं। सोलह का छब्बीस हो गया तो वापस मन बनेगा, फिर थर्टी सिक्स होगा तो डेफिनेटली मन बनेगा। ऐसे अगर बाइंग करने स्टार्ट हो गए तो फिर वो मतलब बोलते हैं ना कच्चे खिलाड़ी हो गए। अगर आपको पक्का खिलाड़ी बनना है तो भाई कंपनी के बिजनेस को समझना पड़ेगा, रिस्क को समझना पड़ेगा एंड अकॉर्डिंगली डिसीजन लेना पड़ेगा। फिर उसके बाद गलत भी गए तो भी आप लोगों के पास काफ़ी बड़ा फीडबैक होता है कि आपको मतलब आपकी मिस्टेक को आप रेक्टिफाई कर सकते हो। तो इन चीज़ों को यहाँ पे समझना है। अगर आप यहाँ पे टाइम ज़्यादा गुजारोगे तो आप देख सकते हैं पाँच पाँच साल यहाँ पे हो चुके हैं, लोग टाइम ही गुजार रहे हैं। छब्बीस परसेंट की गिरावट देखने को यहाँ पे मिल रही है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कंपनी अभी भी खत्म हो चुकी है, बट येस कमबैक के चांसेस काफ़ी रेयर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एंड बॉटम पकड़कर कैलकुलेट करना ये सबसे फेवरेट टॉपिक होता है किसका, रिटेल इन्वेस्टर का। अभी बॉटम किधर है ये देखो, यहाँ पे बॉटम पकड़ लिया, यहाँ पे टॉप पकड़ लिया, हो गया साढ़े चार सौ परसेंट के रिटर्न है सर। देखिए कौन बोलता है रिटर्न्स नहीं बनता है, ऐसा तो हर किसी शेयर में रिटर्न्स बन जाएंगे भाई साहब। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यह होती है कि आपने टॉप से वो कंपनी अच्छा करनी चाहिए। ठीक है, क्या टॉप से अच्छा कर रही है? अगर मैं चार्ट पैटर्न आपके सामने रख दूँ, ये देखिए यहाँ पे जिसने खरीदा उसका क्या, यहाँ पे खरीदा उसका क्या, यहाँ पे खरीदा उसका क्या। हाँ, ऐसा तो बॉटम पकड़कर हर कोई बात करते ही रहता है। ठीक है, इसके पहले भी इस प्रकार की चीज़ें चलती थी। यहाँ पे लोग बोलते थे सर देखो डबल हो गया पैसा, मैं बोला कॉन्ग्रेचुलेशन, अच्छी बात है, डबल हो गया, ट्रिपल हो गया, तीन तीस परसेंट बन गया, अच्छी बात है। अभी बोलो नीचे आ गया तो समझ रहे हैं आप, यहाँ पे ये बिगनर ही मिस्टेक यहाँ पे करते रहते क्योंकि, क्योंकि उनमें क्लैरिटी नहीं होती है। वो शेयर जैसे जैसे भागेगा वो पॉपकॉर्न की तरह उछलना स्टार्ट करेंगे, अरे भाई ये तो अभी मल्टी बैगर ही बनने वाला है करके, एंड जैसे स्टॉक गिर जाएगा तो वो फंस जाते हैं। सो Vodafone आइडिया को मतलब बोलते हैं ना, जीवित तो रह सकता है, सरकार ने तो आधा तो काम कर दिया भाई उनके डेप्ट को इक्विटी में कन्वर्ट करके, बाकी अभी कंपनी को यहाँ पे कोशिश करवा कुछ ना कुछ करनी पड़ेगी। एंड सामने भी जो प्लेयर है एयरटेल एंड जियो, वो भी कोई छोटे मोटे प्लेयर नहीं, बड़े हाथी हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे tata कंज्यूमर, जैसे मर्जर की खबर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल गई, जो स्टॉक में एक लटकती तलवार रहती है। ठीक है, लटकती तलवार मतलब क्या है, बहुत लंबा प्रोसेस रहता है, बड़ा पैसा आता नहीं है। अभी धीमे धीमे करके क्लैरिटी देखने को मिल रही है तो अच्छा खासा पैसा आते हुए देखने को मिल रहा है। इतनी बड़ी तेजी मतलब बड़े ही लोग पैसे लगा देते हैं। तो tata कॉफ़ी अभी कुछ ही चंद दिनों का मेहमान है, टाटा बाय बाय ये बोल देगा एंड उसके बाद हम लोग को ये कंज्यूमर में ऐड होते हुए देखने को मिल जाएगा। सो, इस प्रकार की चीज़ें हम लोगों ने बहुत सारे कंपनीज में देख ली, जैसे कि पीवीआर की बात करें, पीवीआर आइनॉक्स में देख ली, एचडीएफसी ट्विंस में देख ली, एचडीएफसी लिमिटेड एंड बैंक में, then L and T Infotech Mindtree में देख ली। ठीक है, ऐसे काफ़ी स्टॉक हम लोग को देखने को यूजुअली यहाँ पे मिल जाते हैं। अभी आईडीएफसी फर्स्ट भी उसी प्रोसेस से हम लोग को गुजरते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ये कुछ पॉइंट्स हम लोग को छोटे मोटे पता यहाँ पे होने चाहिए। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों तो Reliance इंडस्ट्री। यस, Reliance की अगर हम लोग बात करें सो धीरूभाई अंबानी जी की जो बर्थ एनिवर्सरी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही थी, तो मुकेश अंबानी सर ने काफ़ी बड़ा अनाउंसमेंट यहाँ पे कर दिया है। ठीक है, कि आने वाले समय में कि ये दुनिया के टॉप टेन जो कॉन्ग्लोमेरेट है उसमें आने की यहाँ पे पूरी तरीके से कोशिश करेंगे। ठीक है, आने वाले नेक्स्ट पाँच साल में Reliance को डबल करने का भी वो कोशिश यहाँ पे करने वाले हैं। एंड अलग अलग यहाँ पे अगर देखा गया तो पार्टनरशिप भी कर रहे हैं। अभी लेटेस्ट अगर अच्छी खबर की अगर हम लोग बात करें, या जो भारत जीपीटी की अगर हम लोग बात करें, उसका जो निर्माण करने वाले हैं आईआईटी बॉम्बे के साथ इनका हम लोग को टाइप होते हुए देखने को मिलने वाले हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी के थ्रू।
एंड जियो के चलते ये सारी चीज़ें हम लोग को होती हुई देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। सो ज़रूर Reliance अगर देखा गया पाँच साल में डबल के हिसाब से अगर कोई रडार के ऊपर रख रहा है सो उसका डायरेक्शन एकदम सही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों तो IREDA IREDA से रिलेटेड बाप रे बाप बहुत ज़्यादा फैन फॉलोइंग देखने को यहाँ पे मिल रही है। अभी tata टेक देखिए बिल्कुल शांत हो गए लोग, ठीक है। ये ये चीज़ें हम लोग को बाजार में देखने को मिल जाती है। जो भागता है अच्छा, बहुत काफ़ी चर्चा यहाँ पे होती है। जैसे स्टॉक नहीं चलेगा ना, मान लीजिए एक साल तक सौ पे ही रहा, दैट्स इट, कितने लोग चले जाएंगे, छोड़ ही देंगे स्टॉक को। सो आपने ये गलती बिल्कुल भी यहाँ पे नहीं करनी, कंपनी के बिजनेस को देखकर ही डिसीजन यहाँ पे लेने पड़ते हैं, ठीक है। तो IREDA कोई ख़राब यहाँ पे कंपनी है नहीं, सरकारी कंपनी है, ठीक है। एंड खास करके जो इन्होंने अभी रुख बदल दिया, खास करके रिटेल पोर्टफोलियो अभी इन्होंने अपने इसमें ऐड कर दिया, प्लस पीएम कुसुम योजना की बात करें उसमें भी इन्होंने यहाँ पे अपना योगदान देने की शुरुआत यहाँ पे कर दी है। रूफटॉप सोलार की अगर हम लोग बात करें, सरकार भी इस चीज़ को ज़बरदस्त तरीके से प्रमोट कर रही है। पहले तो खुद से ही वो स्टार्ट कर रही है, सरकारी जो कॉलोनियाँ रहने वाली है, क्वार्टर्स जो रहने वाले हैं, वहीं पे रूफटॉप सोलार हम लोग को सेटअप होते हुए देखने को मिलेंगे। एंड इसी चीज़ के चलते पहले जो कंपनी ये यहाँ पे कॉर्पोरेट्स अलग, मतलब जो सरकारी प्रोजेक्ट्स रहते थे उनको फंडिंग देती थी, मतलब लोन प्रोवाइड करती थी, अभी ये रिटेल को भी लोन्स देते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो इसका फ़ायदा तो यहाँ पे होगा ही होगा। हम तो चाहते हैं कि भाई रोज़ भागते रहे करके। अभी आप शॉर्ट रेंज में देखोगे भाई 63% के रिटर्न्स इतने शॉर्ट रेंज में बनना काफ़ी बड़ी बात होती है भाई, पूरे दो दो साल लगते हैं इतने रिटर्न्स बनने के लिए। सो इतना तेज़ी से यहाँ पे भागा है तो टाइम भी मतलब कंसल्टेशन फेज़ आएगा ना तो काफ़ी अच्छा खासा फेज़ भी हम लोग को देखने को मिलेगा। सो तब पता चलेगा कि कितने लोग बिजनेस को देखकर निवेश करके बैठे हुए हैं, क्योंकि जैसे एक एक साल स्टॉक नहीं चलता है, ये फेज़ हर किसी स्टॉक में आता ही आता है। तो काफ़ी लोग यहाँ पे क्या कर देते हैं, उन स्टॉक को क्विट यहाँ पे कर देते हैं। तो ये गलती आपने बिल्कुल भी करनी नहीं है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो indigo, अभी indigo से रिलेटेड ऑलरेडी मैंने वीडियो यहाँ पे बनाया था, आप लोगों ने देखा ही होगा, Ayodhya से रिलेटेड, राम मंदिर से रिलेटेड। सो डेफिनेटली इनको हम लोग को अच्छा खासा फायदा होते हुए देखने को मिलेगा। सिमिलर वे IRCTC की भी अगर हम लोग बात करें, इनके ऊपर ज़रूर फोकस आप रख सकते हैं, कुछ ना कुछ पॉजिटिव डेवलपमेंट अनाउंसमेंट भी हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। Then next अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो Nifty auto, yes Nifty auto radar पे रहेगा। क्यों? आपने आज के दिन का पहला वीडियो तो देखा ही होगा दलाल स्ट्रीट वीक अहेड में, जहाँ पे आपको पता ही है कि दिसंबर मंथ आज यहाँ पे खत्म हो जाएगा। एंड जैसे ही मंथ कोई भी दिसंबर मतलब कोई भी मंथ खत्म हो जाता है तो इनिशियली जो फर्स्ट सेकेंड थर्ड जो भी शुरुआती जो दिन होते हैं, ऑटो कंपनी अपने सेल्स के आंकड़े यहाँ पे जारी कर देती है। तो खास करके देखा गया तो Tata Motors तो रडार के ऊपर रहेगा ही रहेगा कि इलेक्ट्रिक व्हीकल में कंपनी कैसा परफॉर्मेंस दे रही है। दैट्स इट, ये एक ही चीज़ ऐसी है जिसके चलते tata के ऊपर ज़्यादा फोकस रहते हुए देखने को मिल रहा है। एंड Tata Motors की अगर हम लोग बात करें तो आपको पता ही है एसयूवी स्पेस में भी अभी ये ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देने के लिए पूरी तरीके से कोशिश यहाँ पे करने वाली। टेस्ला से रिलेटेड आपको बात पता ही है, इंडिया में अभी आने वाले हैं, ठीक है। प्लांट आपको गुजरात में लगते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। मार्केट कैप की अगर बात करें तो Tata Motors का ऑलमोस्ट तीन लाख करोड़ के करीब जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड कंपनी डेली बेसिस के हिसाब से नए नए हाई लगाते हुए देखने को मिले। फ्राइडे के दिन भी एक अच्छी तेज़ी दिखाकर पहली बार हम कह सकते हैं 800 प्लस Tata Motors जाते हुए देखने को मिला था, eight zero two point nine one और नाइन जीरो ऐसा कुछ टच किया था, वही उसका all time high, life time high 52 वीक हाई लगते हुए देखने को मिला था, उसके बाद थोड़ा सा नीचे यहाँ पे आया था। तो कल के दिन कैसा रहेगा Tata मोटर का परफॉर्मेंस, ये एक बात देखने वाली जरूर रहेगी। नेक्स्ट बात करेंगे Tata Power तो रडार के ऊपर रहता ही है, एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट जयपुर दिल्ली, आप सभी लोगों को पता है दिल्ली जयपुर जैसा आप कह सकते हो, हाँ जो इलेक्ट्रिफिकेशन होने वाला है हाईवे का, तो इसी से रिलेटेड Tata Power ने इंटेंट बताया है कि वो इंटरेस्टेड है, डेढ़ लाख करोड़ का प्रोजेक्ट रहने वाला है भाई साहब वो, ठीक है। सो काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट रहेगा और इतना बड़े प्रोजेक्ट देखा गया तो बड़ी कंपनी ही कोई तो बड़ा ग्रुप ही हैंडल कर सकता है। सो Tata Power ने वो इंटरेस्ट दिखाया। अभी वो खबर कब आएगी वो तो टेलीग्राम तो हम लोग को पहले तो आएगा नहीं, बट इंतज़ार हम लोग करेंगे जैसे वो अनाउंसमेंट आएगा एंड Tata Power उसमें इंटरेस्ट दिखाएगा, डेफिनेटली Tata Power में काफ़ी एक अच्छा उछाल हम लोग को देखने को तभी मिल सकता है। नेक्स्ट बात करेंगे IDFC first bank. जैसे मैंने आप लोगों को कहा IDFC first bank IDFC के साथ जो उनका मर्जर यहाँ पे चल रहा है, जब तक ये चीज़ें चलती रहेंगी यूजुअली एक ही दायरे में चलता है। हाँ, अगर इनके लिए नेक्स्ट अगर कोई इंपॉर्टेंट टास्क है, दैट्स इट, क्वार्टर थ्री के अभी नंबर आने वाले हैं। लास्ट टाइम क्वार्टर टू के नंबर ने डिसअपॉइंट कर दिया। डिसअपॉइंट कर दिया नहीं कि भाई वाहियात नंबर थे करके, नहीं नहीं वाहियात होते तो भाई साठ सत्तर के आसपास स्टॉक होता। हाँ, बट उम्मीद जितनी थी कि भाई प्लेयर अभी इतना साठ सत्तर तक आए तो सेंचुरी लगा दे तो अस्सी पे आउट हो गया, तो वैसा ही कुछ नंबर देखने को यहाँ पे मिले थे। अभी क्वार्टर थ्री के नंबर्स के ऊपर आज यहाँ पे मार्केट लगा कर बैठेगा कि इस वक्त तो कंपनी ने अच्छे अगर नंबर दिखा दिए तो तीन डिजिट के लेवल को तो उन्होंने छुआ भी था, ठीक है, उसके ऊपर ये क्लोजिंग दिखा दे करके। सो ये देखने वाली बात यहाँ पे जरूर होगी। तो ठीक है दोस्तों, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे यहाँ पे मैंने कवर कर लिए। वीडियो अच्छा लगा होगा तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। सो मिलते हैं कल, तब तक के लिए बाय बाय।